हाई, वेल्कम तो माई चनल, इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 20 find the area of the field sewn in the figure 20.39 तो यह है आपका figure 20.39 by dividing it into a square, rectangle and a trapegium मतलब कि इस figure का area निकालना है आपको, इसको divide करके किस form में? मतलब इसको parts में divide करना है और इसको parts जो है square होना चाहिए rectangle होना चाहिए या फिर एक trapegium ओके, तो क्या करना पड़ेगा? आपको देखना पड़ेगा यहाँ पर यहाँ पर हम ड्रा करेंगे तो एक rectangle बनेगा, एक square बनेगा और एक trapegium बनेगा तो चलिए हम ड्रा करते हैं, देखिए देहां देजेगा इस f से, यदि हम यहाँ पर एक मिला दें, तो हमारा यह क्या होगा? एक square बन जाएगा, square क्यों बनेगा? क्यों इसको बलेंगे square ही है क्योंकि 4 cm एवी है, 4 cm एवी है, और यह 4 cm ही होगा यह कैसे मैं दावे से का सकता हूँ, हना आप सचेंगे तो मैं इसलिए का सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पर 90 है यह 90 है, और यह भी क्या है? 90 है और यहाँ भी 90 होगा यह 90-90 सारे हैं, इसका मतलब कि यह परलोग्राम है इसका मतलब कि यह जो FG जितना होगा, उतना ही इसका opposite side होगा यह वाला यह भी 4 cm होगा, और AG जितना होगा, उतना ही यह भी side होगा जो green part में ड्रा किया है, तो यह भी आपका 4 cm ही होगा तो यहाँ पर हम भी सकते हैं, 4 cm, ओके, अब हम यह बन गया square, अब हम बनाना चाहते हैं एक rectangle, rectangle इसे बनाएंगे, तीक है, यहाँ सी यह हम ब्रा करेंगे, एक perpendicular line ऐसे यह क्या बन गया, rectangle बन गया, और यह क्या है, trapezium है, तो square, rectangle and trapezium यह बन चुका है, ठीक है अब इस rectangle का जो length और breath है, यह find करना जरूरी है, अब ध्यान दीजे, यह 4 cm और 4 cm, मिलके कितना हो जाएगा यह, आपका मिल गया length, यही आपका क्या है, length है यहां से लिकर यहां तक, और यह कितना आया, यह आया है, 4 प्लस 4, 8 cm, ठीक है, तो length मिल गया, breath तो पता यह 4 cm है यहाँ पर, और इस आबात है, hypotenuse में, sorry, trapezium में, trapezium में क्या है, यहाँ पर देखे, एक base दे दिया है, दूसरा base यह पता हो गया 8 cm यह, क्योंकि यह भी length तो यह base 3 cm पता है, अब हमें height find करना है, कि यह कितना होगा, ठीक है, यहां तक, क्या करना होगा, यह, देखे, यहां से यह कितना है, 4 cm है, ठीक है, और यहां से यहां तक, हम इसको, बार्टरिंग कर दें से रहेगा, और यह यहां से यहां तक कितना है, 4 cm यह, क्योंकि यह भी 4 है तो यह भी 4 cm होगा क्योंकि पहलो ग्राम है तो 4 cm यह भी हो जाएगा यहां से यहां तक अब यहां से जो बचा हुआ है यह भी तो 4 cm ही होगा क्योंकि यह पूरा मिल करके चल्वल संट्मेटर है तो इन दोनों को एड्ड करके 4 cm 4 cm यह 12 में से माइनस करेंगे तो यहाँ पर कितना बचेगा 4 cm बचेगा तो यह भी हो गया 4 cm यहाँ से यहाँ तक और यह जो 4 cm के height बता रहा है क्योंकि यह perpendicular है ठीक है तो trapezium की जो height है altitude है वो मिल गया 4 cm यहाँ से यह height तब हम इसकी area निकाल सकते हैं तो अब हमें सबुच find हो गया है ऐसा कर लेने के बाद ही आप area find करिए ठीक है अब मैंने सबुच कर लिया है तो आप यहाँ पर area of the solution area of the given figure given figure is equal to area of square square क्या है यहाँ पर नाम क्या है a g f यहाँ पर कुछ पता नहीं है तो g h यहाँ पर नाम लेते हैं h g h यहाँ पर इसको नाम देते हैं इस point को i i और हो गया तो हमारा square बनेगा क्या a g f h a g f h plus area of rectangle क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा कुछ भी दर से h e d हम देशकते हैं एज e d i h e d i यह हो गया area of rectangle plus area of the museum area of trapezium trap trap dot trapezium क्या हो जाएगा a b c d i b c d i b c d i okay तो इन सब का sum जो है वही area of the figure है तो हम area of square पढ़ने का लेते हैं तो इसका क्या होता है साइड का स्क्वेयर साइड का स्क्वेयर होता है फार्मूला प्लस इसका होता है लेंथ इंटो ब्रेथ l इंटो बी प्लस area of the trapezium क्या होता है 4a1 by 2 into sum of parallel sides multiplied by distance between them distance between them ठीक है, ओके, तो side का square means, यहाँ पर आ जाएगा 4, 4, 4, 16 हो जाएगा यहाँ पर, plus L into B कितना हो जाएगा यहाँ पर, देखे, L आपका है 8, इंटू, यह 8 हो गया, इंटू 4, यह हो गया है आपका breath, plus, sum of parallel sides, अब यहाँ पर देखे, इस्ट्रपीजियम में, sum of parallel side क्या है, 8 plus 3, 8 plus 3, multiplied by distance between them, 4 cm यह distance है, ठीक है, यह perpendicular है, इसलिए मैं ले रहा हूँ, यह 4 cm का height, ठीक है, तो हमने अब लगभग calculate कर लिया है, तो यहाँ पर आजाएगा 16, प्लस यह 8, 8, 4 जा, 32, प्लस यहाँ पर देखे, 202 और यह 2, 24, 8, 3 कितना हो जाएगा, 11, 11 multiplied by 2, तो final 11 मिल जाएगा 16 और 32, 16 और 32 कितना होगा add कर लिजे, तो यह मिलेगा आपको, 8, and 314, 48, प्लस 11, 22, और इनको यह दि हम add करेंगे, तो मिल जाएगा 70 cm², ओके, इस इस यूर final answer, तो question आसान है, बस आपको इस तरीके से अच्छे से मतलब हो, इसको divide करके, एक square में, एक rectangle में, यह rectangle है, और यह trapezium में, ऐसे divide करके, आपको find करना है, ठीक है, thank you so much for watching, share करिएगा अपने दोसों साथ, और like जरू करिएगा, thank you so much, मिलते हैं आपसे next वीडियो में, next question के साथ, so bye.